नमस्कार मैं हूँ राजन कुमार अब बने वे नीज़ पेर के साथ देखिए बिहार में सियासी खिच्री पर पकना सुरू हो चुका है हम बात इसलिए करें क्योंकि बड़ी खबर जो निकल कर आ रही है सियासी खिच्री पकना तैयार हो गिया जिस तरीके से लालू और तेजस भी सियासी नीज़ के पास आनन फानन में सुबा सुबा मिलने पहुशते हैं उसके बात से यह कयास लगाया जा रहा है कि क्या सियाम नीतीज कुमार अब अपने विधाईकों को पटना में रहने के लिए बोले हैं क्या बड़ा खेला होने जा रहा है तमाम बातों को लेकर जो चर्चाय चर रही थी वो बात क्या सही हो जाएगी देखे बीजेपी के तमाम दिग्ज नेता बंद कमरे में बैठा कर रहे है तो CM नितीज कुमार ने भी सारे विधायकों को पटना में रहने के लिए का दिया यानि बिहार में बड़ा खेला हो सकता है सरकार फिर से इधर उधर हो सकती है जो सुत्र बता रहे हैं जो खबर CM होस से निकल कर आई है निउज पियर के पास जो सुत्रों के हवाले से जो निकल कर तस्वीर जो सामने आई जो खबरे सामने आई उससे अंदेशा लगा जा सकता है कि CM नितीज कुमार आखिर क्यूं तमाम विधायकों को पटना में रहने के लिए कहा है क्या CM नितीज कुमार क् तक फैसला लेने तक किसी को पता नहीं चलने देते हैं इसलिए मुख मंत्री हमेशा बिहार के सत्ता पर कावीज रते है और वहीं BJP बंद कमरे में सबसे बड़ी बैठक करने जा रही है MP के मुख मंत्री जो यादब है वो भी यहां पहुँचे हुए है थी बस ये कारिक्रम को लेकर और जिस तरीके से जो ख़बरों को क्यास लगाया जा रहा था कि क्या CM नितीज कुमार एक बार फिर से बिहार की राजनीत में जटका दे सकते हैं आनन फानन में लालू और तेजसमी का मिलना बरा क्यास लगाया जा रहा है सभी के जहन में एक ही बात चर रहे है सीट सेरिंग अगर सीट सेरिंग होती है तो तमाम दल को बैठना पड़ता है तभी सीट सेरिंग की चर्चा होती है क्या लालू और तेजसमी को दर्ष सटाने लगा है जिस तरीके से जो सुत्र बता रहे हैं कि CMN 30 कुमार ने आकिर सभी विधायकों को पटना में ही रहने के लिए क्यूं कहा है CMN 30 कुमार कुछ बड़ा करने जा रहे हैं वहीं BJP का बंद कमरे में बैठा कभी से अंदैसा लगाया जा रहा है कि CMN 30 कुमार जल्द ही बड़ा प्लानिंग कर रहे हैं और जल्द ही बिहार के लिएक बड़ा फैसला ले सकते हैं और बिहार की राजनीत एक बार फिर से ठंड क मौसम में गर्म आ गई है